नमस्कार मोप्रीया बिहारी न्यूस में आपका स्वागत है जल्द ही बिहार के पुढन एक्सप्रेस्वे का नर्मान शुरू होने बाला है जिसके नर्मान का πाम आमस दर्भंगा के बीच होगा अब आप ये सोचժेंगे कि एक्सप्रेस्वे ही तो है अब तक तो कई Expressway का जिक्र आप हमसे भी सुन चुके होंगे तो इसमें खास क्या है तो हम आपको बता दे कि बिहार में अब तक जितने भी Expressway को बनाने की मंजूरी मिली है सभी के सभी दूस्टे राज़े से होकर गुजरते हैं लेकिन ये पहला प्रोजक्ट होगा जो सिर्फ और सिर्फ बिहार के जिलो को जोडने का काम करने वाला है मिली जुयानकारी के नुसार चार पकेज बनने वाले इस सड़क के दो पकेज का टिंडर पूरा हो गया है इतना ही नहीं सबसे कम बोली लगाने वाली एजंसी का च्रेयन भी कर लिया गया है कागजी प्रक्रिया पूरी कर अब एजंसी दो महीने के अंदर निर्मान कारेश शुरू करने वाली है मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार भारत माला पर योजना के तहती आमस दर्भंगा एक्स्प्रेसवे पर काम किया जा रहा है इस एक्स्प्रेसवे के दो पाकेज की मंजोरी हाली में केंद्रिय सड़क एवं राजमार परिवान मंत्रा लेने दी है महीं जिस पाकेज का टेंडर हुआ है उसका निर्मान 2024 तक पूरा करने का लक्ष है मिली जानकारी के अनुसार ये सड़क फोर लेन की होने बाली है इस सड़क के बनने से पटना का गया और दर्भंगा एरपोर्ट से सीधा संपर्क हो जाएगा उत्तर और दक्षिन बिहार के बीच सीधी संपर्कता होगी कच्छी दर्गा पिद्दुपुर के बीच बन रहे पुल के माध्यम से वो वैशाली में प्रवेश करेगी मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने इस बक्तियारपुर ताजपुर पुल को ताजपुर तक जोड़ने को कहा है ऐसे में सड़क की उप्योगिता और बढ़ जाएगी अगर हम बात करें इस एक्सप्रेसवे के रूट की तो औरंगाबाद से जयनगर तक बन रहा ये एक्सप्रेसवे इसकी शुरवात औरंगाबाद के मदनपुर से हो रही है जो की गया एरपोर्ट के बगल से होते वे जीटी रोड को भी सड़क से संपर्कता प्रदान करेगी इतना ही नहीं ये गया से जुहानबाद और नालंदा के बॉर्डर से गुजरते वे पटना में कच्छी दर्काह में मिलेगी यहां से बिद्दुपुर के बीच बन रहे छे लेनपुल से चक सिकंदर महुआ के पूरब होते वे ताजपुर जाएगा वहां से दर्भंगा एरपोर्ट के पास से गुजरते वे जैनगर के पास समाथ होगी कमोवेश इस एक्सप्रेसवे को इस तरीके से बनाने की योचना बनाई गई है कि उत्तर और दक्षिन के जिलों के बीच सीधा जुडाव हो सकेगा यह एक्सप्रेसवे साथ जिलों से होकर गुजरने बाला है जिसमें ही औरंगाबाद, गया, नालंदा, पटना, जुहानाबाद, वैशाली और दर्भंगा को जोड़ेगी औरंगाबाद से जैनगर तक की यह कुल सड़क 271 किलोमीटर लंबी होगी इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस अतना ही तब तक के लिए धन्यवाद